दोस्तों आने वाले जिनों में बहुत सारे ऐसे वीडियो आने वाले कि आपने क्या करना चाहिए अफर यू बाइन यू स्मार्टफॉन जिया वेदर इटिस सॉफ्टवेर, हाडवेर, एक्सेसरी सबके वारे में तो सब्सक्राइब करना मत बुलिए आपको पता चल जाएगा अब दोस्तों यह जो वीडियो है इट इस अल अब आप्स जी हाँ साल के आठ नौ महिने में लाँच हो जाते हैं दोस्तों बहुत सारे फोन सबकी वीडियो करते ही हैं आपको बताने वाला हूँ जो आपके फोन पे होने ही चाहिए लेड़ स्टाट सबसे पहले दोस्तों एक अप है और यह जो फीचर है ना मुझे मोटो के फोन में बहुत पसे आता है मोटो जेस्टर अब ऐसी कीजिए तोर्स लाइट वागरे चालो हो जाएगा बहुत सारे आप असाइन कर सकते हो वैसे ही एक अप है फ्री ओफ कॉस्ट है और सभी आप जो मैं बताने वाला हूँ सब फ्री है कुछ-कुछ आइड सपोर्टेट है बट आर वेरी वेरी यूसफुल जैसे की शेकिट यह शेकिट जो एप है 9.9 MB का है 10 MB के अंदर है so lightweight है लेकिन आपको जो motor gestures देता है वैसे ही कुछ देता है और सम एक्स्ट्रा टास भी आप असाइन कर पा होगे so I think it is excellent go ahead in solid lightweight है दूसरा fun app है यह अब पिन इंटरेस्ट बहुत सारे लोग जो creative लोग होते है especially pin interest use करते है to find inspiration and all लेकिन pin interest का ही shuffles नाम का एक app है I think it is excellent definitely you should use it यह basically आपको एक collage वगेरे create करना है या फिर एक festival outfit है उसके लिए curation वगेरे करना है आपका घर का कोई kitchen हो bedroom हो इसको design करना है इसके लिए beautiful है मतलब आप literally visualize कर पाओगे कि मेरा outfit कैसा दिखेगा मेरा यह room कैसी दिखेगा अलग-अलग colors वगेरे उसको आपको visualize करना है you can do that even wallpapers आप create कर पाओगे overall shuffles बहुत अच्छी तर से बनाय हुआ है and pin interest का है so absolutely no problem अब इसमें थोड़ा fun एक app मैं आपको बता दूँ easter eggs आपको पता है कि हर एक android variant में कुछ ड़कुछ easter egg होता है जो आपको find करना पड़ता है लेकिन with easter eggs नामी easter eggs है उस आपका आप basically froyo android 2.2 से लेके android 15 तर जो भी सब easter eggs आये हुए है वो सब आपको मिलेगे यह basically collection है 3.11 MB का app है मतला 3 MB का यह app है fun app है जैसे का आपको install करना है कीजे वरना मत कीजे अब पिछले कुछ दिनों से दोस्तों wallpaper app के साथ लेके online बहुत जादा चर्चा चल रही है जी हाँ पैनल्स के बारे में बात करना हूँ you know okay anyway वो मैं बताने नहीं बाला हूँ जी या you don't have to pay यह जो है यह free wallpaper है rad walls नाम का थोड़ा है यह 70 MB का है but live wallpapers चाहिए वो भी you know retro feel classic vintage type चाहिए तो definitely आपने यह try करना चाहिए 6 second के looping videos होते है and you know they look beautiful I mean absolutely और 6 second के छोटे वीडियो होने के वैसे ज्यादा आपकी बैटरी usage वागेर है वो नहीं होता है seriously बहुत अच्छे wallpapers generate करता है कितने भी आप generate कीजिए आपको same wallpaper नहीं दिखे हमेशा कुछ unique नया दिखने वाला है and basically आप assign कर पाओगे कि एक दिन में करने या हर घंटे में एक एक नया wallpaper आप नहीं wallpaper आपको देखना है आप देख पाओगे so you know बहुत rare case होगा कि एक ही wallpaper आप अगे अगे नहीं totally unique नए every hour, every day, every week जैसे आपको चाहिए वैसे अब productivity के बार में बात करते है, Textra SMS जो है यह essentially एक alternative app अगर आप दून रहे हो SMS के लिए तो definitely आप इसके पास देख सकते हो, ठीक धाग है, थोड़ा vintage है, dated जरूर लगता है मैं कहूंगा but customization options अच्छे है, schedule कर पाओगे आपके text messages and अलग-अलग material designs, 180 जैसे आपको चाहिए themes अग UnTracker है, DeadMB का यह app है, आप जब भी links वगेरे share करते हो, तो आपके tracking जो होती है न, वो उस link में, बड़ी link होती है, तो tracking करता है, कहां से आया हुआ है, किसने भीजा है, यह सब आपको अगर निकालना है, UnTracker नाम का app है, दोस्तों, DeadMB का, वो इस्तवाल कीजिए, किसी भी link में जो tracking information होती है, निकाल देता है, आपको यह भी बता दू कि यह links है UnTracker के साथ, लेकिन आपको कहीं पे भी link पे click करने की ज़रूरत ने कि प्रोड़क टैक किये हुए, गो एंड चेक इट आउट, जैसे कि यह MacBook है, अच्छे डील चरने है, देख लीजिए, और यह मैंने लास Mb से भी छोटा app है, बट बहुत अच्छी चीज़ है, मतलब जो output आपको देता है, AI जनरेट करके जो output देता है, बहुत अच्छा है, आप chat उसके साथ कर सकते हो, natural language में, file attach कर सकते हो, photo बेज सकते हो, और उसके उपर से real-time analysis करेगा कि कौन सा photo है, किसका photo है, क्या कर सकते हो, आपको अगर customize करना है, वो भी कर पाओगे, emails वगेरे, बड़े emails आगए, दे दीजे, उसको बताईया कि भाई, क्या है इसका summary, वो बता देगा, meetings आपके होंगे, वो summarize करेगा, basically हर एक आपकी जो भी छोटी-मोटी चीज़े होते हैं, टास्क होते हैं, उसके साथ आपको assist कर ले सकते हो, Claude app के साथ, जो भी apps मैंने बताए हुए हैं दोस्तों, सभी के links मैं नीचे description दे रहा हूँ, go and check it out, लेकिन सिर्फ आपके पास मत रखे, अपने दोस्तों के साथ share करना मत भूले, और ये वीडियो अच्छा लगा, कुछ फाइदा हुआ, like जरू कीजेगा, चलि